नमस्कार दोस्तों, तो इस video में आप लोग जानने वाले हैं do, does और did के स्पेशल यूज को, जो आप लोग सुबह उठने से लेकर रात सोने तक इंग्लिश बोलते हैं वो स्ट्रक्चर आज मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूं। तो इस video में आप लोग जानेंगे keep on, carry on, go on के बारे में भी, और साथ ही साथ हम इनका कंपेयर करेंगे Nothing but से, और आप जानेंगे नथिंग शॉर्ट ऑफ और Nothing to do with का यूज किस प्रकार से करते हैं हम अपनी डेली लाइफ में। तो आइए इस video को शुरू कर देते हैं। आप लोग देख रहे हैं डेली English 4All। देखिए, Nothing to do with मतलब कोई लेना देना नहीं है किसी चीज से। स्ट्रक्चर आप लोगों के सामने है, सब्जेक्ट, उसके बाद हम has have according to subject रखेंगे प्रेजेंट टाइम को दिखाने के लिए, had का यूज करेंगे हम पास्ट टाइम को दिखाने के लिए, और will have का यूज करेंगे हम फ्यूचर टाइम को दिखाने के लिए। उसके बाद आप सीधा रख देंगे Nothing to do with, उसके बाद ऑब्जेक्ट। देखिए एग्जाम्पल है, मेरा इस जगह से कोई लेना देना नहीं है, I have nothing to do with this place. सबसे पहले सब्जेक्ट, उसके बाद हैव क्योंकि प्रेजेंट का sentence है, और अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट हमने हैव का यूज किया। उसके बाद हमने Nothing to do with का यूज किया, Nothing to do with, उसके बाद this place जो कि ऑब्जेक्ट है। ठीक है, मेरा इस जगह से कोई लेना देना नहीं है, मेरा उससे कोई लेना देना नहीं है, I have nothing to do with him. उसका इस पैसे से कोई लेना देना नहीं है, He has nothing to do with this money. उसका इन पैसों से कोई लेना देना नहीं है, He has nothing to do with this money. उसका इस घर से कोई लेना देना नहीं था, He had nothing to do with this house. तो पास्ट की बात है तो हमने had का यूज किया। इसी प्रकार से अगर फ्यूचर के बारे में बताना है तो will have का यूज कर लेंगे। आइए अब नेक्स्ट देखते हैं। देखिए do, does और did, इनका स्पेशल यूज आप लोगों को बताने जा रहा हूं। देखिए अपनी बात पर जोर देने के लिए हम इनका यूज करते हैं। ये पहला पॉइंट बता रहा हूं आप लोगों को, अभी इसके दो पॉइंट और बताऊंगा। देखिए सबसे पहले हम सब्जेक्ट रखते हैं, उसके बाद do, does या did according to subject, उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, उसके बाद ऑब्जेक्ट। मैं पढ़ता हूं, आप सीधा बनाते हैं I read. ठीक है, अगर हमें अपनी बात पे जोर देना हो तो हम इस स्ट्रक्चर का यूज करते हैं, do, does या did में से किसी एक को रखते हैं अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट और टेंस। देखिए मैं पढ़ता तो हूं, I do read, अपनी बात पर जोर देने के लिए I do read मतलब मैं पढ़ता तो हूं। इसी प्रकार से वो क्रिकेट खेलता है, आप सीधा बनाते हैं he plays cricket.
वो क्रिकेट खेलता तो है। अब यहां पर अपनी बात पर जोर देना है तो हम he does play cricket कहेंगे। He does play cricket, वो क्रिकेट खेलता तो है। यहां पर डज क्यों आया? क्योंकि ही थर्ड पर्सन सिंगुलर है। ही सी it या कोई भी एक वचन संज्ञा हो तो उसके साथ हम डज का यूज करेंगे। इतना क्लियर है। और बाकी सभी के साथ हम डू का यूज करेंगे अपनी बात पे जोर देने के लिए। इसी प्रकार से देखिए पास्ट के लिए, मैंने उसे बुलाया, I called him, ठीक है, वर्ब की second form, I called him, मैंने उसे बुलाया। मैंने उसे बुलाया तो था, अपनी बात पर जोर दिया जा रहा है, मैंने उसे बुलाया तो था, I did call him. तो आप डिड का यूज करेंगे सब्जेक्ट के तुरंत बाद, क्योंकि पास्ट की बात है, यहाँ पर डिड का यूज करेंगे, ठीक है। और डिड के बाद हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगाएंगे, कॉल, या कॉल्ड नहीं करेंगे, नहीं तो वाक्य गलत हो जाएगा। I did call him, ठीक है। अब देखिए second use, do does did, मतलब किसी के पास कुछ तो है या था। देखिए सब्जेक्ट, उसके बाद do does या डिड, तीनों में से कोई सा भी यूज करेंगे अकॉर्डिंग टू टेंस और सब्जेक्ट। उसके बाद हम हैव रखेंगे और उसके बाद ऑब्जेक्ट। मेरे पास लैपटॉप है, I have a laptop, ठीक है। इस प्रकार से आप लोग इजीली बना लेते हैं। अब देखिए हमें अपनी बात पर जब जोर देना है, मेरे पास लैपटॉप है तो, या मेरे पास लैपटॉप तो है, जब हमें अपनी बात पर जोर देना है तो हम डू का यूज करेंगे क्योंकि प्रेजेंट की बात है। I do have a laptop, do का यूज क्यों किया? अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट, ठीक है। उसके पास समय है, he has time, इस प्रकार से बन जाता है सिंपल। और जब जोर देना हो, उसके पास समय है तो he does have time, ठीक है। He does has time नहीं करेंगे यहाँ पर, ठीक है, हैव का यूज करेंगे जैसा कि स्ट्रक्चर में है, ठीक है। सभी के साथ हैव का यूज होगा, do does did सभी के साथ हैव का यूज होगा। अब देखिए उसके पास समय था, she had time, किसी स्त्री की बात है, सी का यूज कर रहे हैं, she had time, उसके पास समय था। अगर जोर देना हो, उसके पास समय था तो she did have time, past की बात है, ठीक है, डिड का यूज किया और फिर से हैव का यूज करेंगे, ठीक है। had का यूज मत करना कि she did had time, तो गलत हो जाएगा। She did have time, उसके पास समय था तो। अब देखिए तीसरा यूज do does और डिड का इंपेरेटिव सेंटेंसेस में बातों पे जोर देने के लिए।
Do का यूज करेंगे स्टार्टिंग में ही, जैसा कि इंपेरेटिव सेंटेंसेस में होता है। उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, उसके बाद ऑब्जेक्ट। मेरी बात ध्यान से सुनो, ये सिंपल वाला बता रहा हूं आपको, अभी बातों पे जोर वाला नहीं है। लिसन टू मी केयरफुली, मेरी बात ध्यान से सुनो। अब अपनी बात पे जोर देते हैं थोड़ा, देखिए मेरी बात ध्यान से सुनो ही सुनो, इस प्रकार से बोलना हो, या फिर मेरी बात ध्यान से सुनो तो, इस प्रकार से, तो हम कहेंगे do listen to me carefully. तो डू का यूज हमने किया वर्ब की फर्स्ट फॉर्म से पहले, ठीक है। Do listen to me carefully imperative sentence है। अब देखिए प्लीज अंडरस्टैंड, कृपया समझें। अगर जोर देना हो प्लीज do understand, मतलब कि कृपया समझे तो, इस प्रकार से, ठीक है, प्लीज do understand. अब देखिए Nothing but का यूज, एक कार्य के अलावा दूसरा काम ना हो तब हम Nothing but का यूज करते हैं। स्ट्रक्चर है सब्जेक्ट, उसके बाद helping verb, उसके बाद Nothing but, उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आ सकती है या फिर ऑब्जेक्ट आ सकता है। दोनों का सेंस अलग होगा। मैं पढ़ाने के अलावा कोई काम नहीं करता हूं, या फिर मैं कहूं मैं सिर्फ पढ़ाता ही रहता हूं, तो हम कहेंगे I do nothing but teach, मतलब कि मेरा दूसरा और कोई काम नहीं है इसके अलावा। I do nothing but teach, पढ़ाने के अलावा कोई काम नहीं करता हूं, ठीक है। वे और कुछ नहीं बल्कि मछुआरे हैं, वे मछुआरे के अलावा कुछ नहीं है। दोनों सेंस एक ही है हिंदी का, ठीक है, ध्यान से समझिए। They are nothing but fisherman, वे मछुआरे के अलावा और कुछ नहीं है, कुछ और नहीं है वो, जैसे फौजी नहीं है वो मछुआरे हैं, ये कहने का मतलब मछुआरे के अलावा और कुछ नहीं है, वो पायलट नहीं है, ठीक है, वो फिशरमैन है, मछुआरे हैं। तो इतना आप लोगों को क्लियर है। Nothing but का जब ऑब्जेक्ट के साथ यूज होता है तो फिर के अलावा का सेंस आता है, ठीक है, या फिर कुछ नहीं बल्कि के सेंस में यूज करते हैं। देखिए तुम एक मूर्ख के सिवाय कुछ भी नहीं हो, डेली लाइफ में बोलते हो ना, किसी को भी बोल देते हो आप लोग, यार दोस्तों में मजा, यार तू मूर्ख के सिवा कुछ भी नहीं है, इस प्रकार से, ठीक है। तो देखिए you are nothing but a fool, he is nothing but a mad, वो पागल के सिवा और कुछ नहीं है, ठीक है, पागल के अलावा और कुछ नहीं है। He is nothing but a mad, क्योंकि प्रेजेंट की बात है तो हम इज लगा रहे हैं, पास्ट की बात होती तो वॉज लगा देते हैं यहाँ पर, ठीक है, अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट ये भी वॉज वर का यूज करेंगे पास्ट के लिए। वो बकवास के सिवा कुछ नहीं करता है, या फिर हम कहें वो बकवास ही करता रहता है, या फिर वह बकवास ही तो करता है, ठीक है, तीनों सेंस देता है। वो बकवास ही तो करता है, वो बकवास ही तो करता रहता है, वो बकवास के सिवा कुछ नहीं करता है। He does nothing but nonsense, he does nothing but nonsense.
अब देखिए, किशोर खाना ही बनाता रहता है। Kishore does nothing but cook food. Structure बहुत सिंपल है, पहले सब्जेक्ट, उसके बाद helping verb according to subject, उसके बाद Nothing but, उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, अगर ऑब्जेक्ट है तो ऑब्जेक्ट रख देंगे डायरेक्ट, अगर वर्ब के बाद ऑब्जेक्ट है तो उसके बाद रखेंगे, ठीक है। देखिए, उसने बहस के अलावा कुछ नहीं किया, या फिर वो बहस ही करता रहा, पास्ट की बात है। He did nothing but argue. उसने पानी के अलावा कुछ नहीं पिया, या फिर कहे उसने पानी ही पिया, सिर्फ पानी ही पिया। He drank nothing but water, past की बात है, ठीक है। पिया, लिया, किया, ये सब आता है। उसने लड़ने के सिवा कुछ नहीं किया, या फिर कहें वो लड़ता ही रहा। He did nothing but fight. मैं खेलता ही रहता हूं। I do nothing but play. मैं खेलता रहता हूं। I keep on playing. तो यहां पर ध्यान देना, keep on, carry on, go on, इन तीनों में से हम किसी का भी यूज कर सकते हैं इस sentence में। अगर पास्ट की बात हो तो हम इसकी सेकंड फॉर्म लगा देंगे कैप्ट। मैं खेलता रहा तो फिर मैं कर दूंगा I kept on playing, ठीक है। तो यहाँ पर है I keep on playing, मतलब कि मैं खेलता रहता हूँ, प्रेजेंट की बात है। तो फिर इसमें और इसमें क्या अंतर है? I do nothing but play और I keep on playing में क्या अंतर है? तो इसमें सिर्फ अंतर ये है, जो हम do से बनाते हैं, do does या did से बनाते हैं, उसके बाद Nothing but का यूज करते हैं, उसमें हम अपनी बात पर जोर देते हैं, ठीक है। और जो हम keep on से बनाते हैं या carry on यहाँ पर यूज कर सकते हैं या go on use कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद वर्ब की I N G form. जब हम इस प्रकार से बनाते हैं keep on, carry on, go on से, तो इसका मतलब है कि कोई काम करते जाना, मतलब जारी रहना, लगातार चलते रहना। जैसे मैं खेलता रहता हूँ, मैं खेलता रहता हूँ, बस मैं ऐसे ही बोल रहा हूँ, मैं खेलता रहता हूँ। I keep on playing, I carry on playing, I go on playing. अगर मुझे अपनी बात पर जोर जोर देना है, मैं खेलता ही रहता हूँ, I do nothing but play, मतलब खेलने के सिवा कुछ नहीं करता भाई, खेलता ही रहता हूँ, दूसरा कोई काम ही नहीं है। I do nothing but play, ठीक है। इतना क्लियर हो गया होगा आप लोगों को। अब देखते हैं नेक्स्ट। अब देखिए, नथिंग शॉर्ट ऑफ का यूज करते हैं हम किसी चीज से कम नहीं के सेंस में। स्ट्रक्चर आप लोगों के सामने है, सब्जेक्ट is M R का यूज करेंगे हम प्रेजेंट के लिए, वॉज वर का यूज करेंगे पास्ट के लिए। नथिंग शॉर्ट ऑफ और उसके बाद हम ऑब्जेक्ट रखते हैं। जैसे आपका व्यवहार किसी मूर्खता से कम नहीं है, your behaviour is nothing short of foolishness.
ठीक है, सबसे पहले सब्जेक्ट your behaviour, ये सब्जेक्ट है, ठीक है, your behaviour आपका व्यवहार। उसके बाद अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट हमने इज का यूज किया प्रेजेंट टाइम को दिखाने के लिए। उसके बाद nothing short of, nothing short of, उसके बाद ऑब्जेक्ट में हमने कोई नाउन आता है ज्यादातर, ठीक है, फुलिशनेस, ज्यादातर एक नाउन का यूज करते हैं हम ऑब्जेक्ट के रूप में नथिंग शॉर्ट ऑफ के बाद। तो देखिए फुलिशनेस, ठीक है, मूर्खता, तो आपका व्यवहार किसी मूर्खता से कम नहीं है। Your behaviour is nothing short of foolishness. देखिए पंद्रह मिनट तक सांस रोक कर रखना किसी चमत्कार से कम नहीं है। Holding breath for fifteen minutes, holding breath for fifteen minutes मतलब कि पंद्रह मिनट तक सांस रोकना या रोक कर रखना is nothing short of a miracle, ठीक है, किसी चमत्कार से कम नहीं है। Nothing short of a miracle मतलब चमत्कार। देखिए पास्ट का एक sentence है, उसके शब्द किसी गाली से कम नहीं थे, किसी गाली से कम नहीं उसकी बातें लग रही थी, ठीक है, उसके शब्द किसी गाली से कम नहीं थे। His words were nothing short of abusive words, ठीक है, मतलब कि अपशब्दों से कम नहीं थे या गाली गलौज से कम नहीं थे उसके शब्द, जिस प्रकार से वो बातें कर रहा था उसके शब्द जैसे गाली की तरह लग रहे थे, ठीक है। His words were nothing short of abusive words मतलब अपशब्द, अब्यूजिव वर्ड्स। तो दोस्तों इस video में इतना ही, उम्मीद है आप लोगों ने अच्छे से समझा होगा। इस video में do does have हर चीज मैंने आप लोगों को क्लियर की है, nothing but, nothing short of, nothing to do with, सभी आप लोगों को क्लियर कर दिया है। आप अब आप लोगों से उम्मीद करता हूं कि इस video पे आप लोग कम से कम पाँच सौ लाइक तो कर ही देंगे इस video को बनाने के लिए। इस video पे मैं एम करता हूं सिर्फ पाँच सौ लाइक, जो पहले ही बता दिया अभी। तो thanks for watching, take care, bye bye.